प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो your fate.
नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज astro तक पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज एक ऐसा व्रत लेके आया हूं, ऐसी पूजा लेके आया हूं कि आपकी संतानें खुशहाल हो जाएंगी। और निश्चित रूप से यदि हमारी संतान खुशहाल होती है तो, तो निश्चित रूप से हमारा जीवन धन्य हो जाता है। हम बात कर रहे हैं सीता नवमी की। सीता नवमी इस साल 29 अप्रैल को मनाई जाएगी। वैशाख मास शुक्ल पक्ष नवमी को सीता प्रगट उत्सव के रूप में मनाया जाता है। शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि पावन पुनीत जगत जननी माता सीता की आराधना यदि कोई स्त्री पुरुष इस दिन संपन्न कर लेता है तो उसे संतान का सुख प्राप्त होता है। भूमि दान के समान पुण्य फल प्राप्त होता है माता सीता की नवमी का व्रत करने से। यदि जीवन में संतान का लाभ नहीं हो रहा है, संतान उत्पत्ति में तमाम दिक्कतें आ रही हैं, संतान यदि आपकी की निश्चित रूप से कुरीतियों पे चल पड़ा है, कुमार्ग पे चल पड़ा है, तो विश्वास करके सीता नवमी के दिन यह कार्य आप जरूर करें। मित्रों, आप देख रहे हैं astro तक, और मैं आपसे यही जो निवेदन करना चाहता हूं कि यदि आप अभी तक astro तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिए ना, क्योंकि आप लोगों को निश्चित रूप से अच्छे से अच्छे Astrologer, धार्मिक विद्वानों के द्वारा सुंदर से सुंदर कार्यक्रम आपको देखने को मिलता ही है। अब बात करते हैं जनक नंदनी माता सीता के प्रगट उत्सव की। धरती निश्चित रूप से पाप से कराह रही थी। एक बूंद जल के लिए धरती धरती तड़प रही थी। राजा जनक के तो दरबार में ऐसा हो गया था कि अन्न का अकाल पड़ गया था। विद्वानों के पास महाराज जनक जाते हैं तो विद्वानों ने कहा कि महाराज, आपके राज्य में पाप का घड़ा भरा हुआ है। बोले क्या किया जाए? बोले आप और आपकी रानी दोनों मिलकर के हल चलाएं तो पाप का अंत हो जाएगा, पाप वह पुण्य में निश्चित रूप से बदल जाएगा। वैशाख मास शुक्ल पक्ष नवमी के दिन राजा और जो महारानी दोनों मिलकर के हल चला ही रहे थे कि उसका एक तरह से जो नीचे का होता है, जिससे जिससे जो धरती को चीरा जाता है, वह जाकर के एक पाप के घड़े में अटक जाता है।
तेज आवाज होती है, गर्जना होती है पाप की, और वह पाप पुण्य के रूप में पुण्य के रूप में प्रवाहित होकर के एक छोटी सी कन्या का वहाँ पे जो रुदन होने लगता है। राजा जनक उस, उसे गोदी में उठा करके उसका नाम सीता रखते हैं। यही माता सीता का प्रगट उत्सव की कहानी है। देखिए, हमारे शास्त्रों में कहा गया है, यदि धर्म की स्थापना राम और भगवान भगवान राम और माता सीता न होती तो संभव ही नहीं था। इसलिए सीता नवमी के दिन जो भी व्यक्ति पूर्ण श्रद्धा भक्ति भाव से माता सीता और भगवान राम की पूजा करते हैं, उन्हें पीले रंग के पुष्प की माला अर्पण करते हैं, दीपक जलाते हैं, आरती करते हैं, उनके जीवन के समस्त पाप दूर हो जाते हैं। यदि आपके जीवन में बालक का, यदि आपके जीवन में बालक नहीं है, कोई भी बालक,
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो your fate.
तो आप जो है सीता नवमी के दिन संकल्प करके पूरे साल आप माता सीता और भगवान राम की पूजा करें और नवमी का व्रत रखना शुरू कर दें। देखिएगा आपकी गोद भर जाएगी। यदि संतान आपकी कुमार्ग पे चल पड़ी है तो सीता नवमी के दिन माता सीता की आराधना करके रामचरितमानस का पाठ करें या सुंदर कांड का पाठ करें तो निश्चित रूप से आपका बच्चा सुमार्ग पे चल पड़ेगा। घर में सुख शांति आप प्राप्त कराना चाहते हैं तो माता सीता ही आपके घर में सुख शांति का महावरदान प्राप्त कराएंगी। सीता नवमी के दिन अच्छे पकवानों का माता सीता और भगवान राम को भोग लगाएं, भगवान राम की आरती करें, माता सीता की आरती करें और पूरे घर में आरती का दर्शन कराएं। आप सभी लोगों से बोलिए कि आरती को लेकर के अपने मस्तिष्क पे स्पर्श करा के भगवान राम और जगत जननी जगत दुलारी सीता का स्मरण करते हुए आरती का तेज अपने सर पे धारण करें। निश्चित रूप से आपके घर में खुशियों की बरसात होगी। सीता नवमी की हार्दिक शुभकामना। माता सीता आपके नारित्व को निश्चित रूप से पवित्र करें क्योंकि एक नारी ही ऐसी है जो पूरे घर के, पूरे परिवार के जीवन को खुशहाल कर सकती है, पूरे घर को सुव्यवस्थित कर सकती है। तो आप भी सीता नवमी के दिन संकल्प करें कि सीता रूपी पुत्री के रूप में हमारे घर में भी कन्या का जन्म हो। इसी के साथ यह कार्यक्रम मैं आपके साथ संपन्न करता हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।